Audio Jungle.
सीएम योगी की छाप देवरिया में भी। देवरिया नाम यानी देवारण्य या शायद देवपुरिया से उत्पन्न हुआ। आधिकारिक राजपत्रों के मुताबिक जनपद का नाम देवरिया है। इसके मुख्यालय के नाम से इसका नाम लिया गया है और देवरिया शब्द का मतलब आमतौर पर एक ऐसा स्थान जहां मंदिर हैं। देवरिया एक जीवाश्म यानी टूटी हुई शिव मंदिर द्वारा अपने उत्तर में कुरना नदी की ओर से उत्पन्न हुआ। जनपद देवरिया में उत्तर प्रदेश जनपद कुशीनगर, पूर्व में जनपद गोपालगंज और सीवान यानी बिहार राज्य, दक्षिण में मऊ और बलिया तथा पश्चिम में गोरखपुर जनपद से घिरा है। एक स्वतंत्र जिले के रूप में अस्तित्व में आने से पहले यह जिला गोरखपुर जिले का हिस्सा हुआ करता था। 16 मार्च 1946 को इसे गोरखपुर जिले से अलग कर एक स्वतंत्र जिला बनाया गया। राजनीतिक दृष्टि से यह जिला तीन लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों के अधीन आता है। देवरिया संसदीय क्षेत्र से भाजपा के रमापति राम त्रिपाठी, सलेमपुर से भाजपा के रविंद्र कुशवाहा और बांसगांव से भाजपा के कमलेश पासवान जीते हैं। देवरिया जनपद के अंतर्गत सात विधानसभा सीटें आती हैं, जिनमें से रुद्रपुर विधानसभा सीट से भाजपा के जयप्रकाश निषाद, देवरिया से भाजपा के जन्मेजय सिंह, पथरदेवा से भाजपा के सूर्यप्रकाश शाही, रामपुर कारखाना से भाजपा के कमलेश शुक्ल, भाटपार रानी से समाजवादी पार्टी के आशुतोष, सलेमपुर से भाजपा के काली प्रसाद और बरहज से ही भाजपा के सुरेश तिवारी विधायक हैं। देवरिया जनपद की कुल जनसंख्या 31 लाख के लगभग है। यहाँ महिला लिंग अनुपात दस सौ सत्रह पुरुषों पर एक हज़ार महिला है। यहाँ की औसत साक्षरता इकहत्तर फीसदी है, जिसमें से महिलाओं की साक्षरता दर पुरुषों की अपेक्षा कम है। 2011 के आधिकारिक जनगणना के अनुसार यह एक हिंदू बहुसंख्यक जिला है। जिले में हिंदुओं की जनसंख्या अट्ठासी दशमलव जीरो सात फीसदी है, जबकि मुस्लिमों की आबादी ग्यारह दशमलव पाँच छः फीसदी है। अन्य धर्मों की बात करें तो जिले में ईसाई जीरो दशमलव एक दो फीसदी, सिख जीरो दशमलव जीरो तीन फीसदी, बौद्ध जीरो दशमलव जीरो चार फीसदी और जैन जीरो दशमलव जीरो एक फीसदी हैं। हिंदी, भोजपुरी के अलावा उर्दू भी यहाँ बोली जाने वाली भाषा है। हिंदू आस्था की दृष्टि से देवरही मंदिर, दुग्धेश्वर नाथ मंदिर, दीर्घेश्वर नाथ मंदिर, परशुराम धाम और देवरहा बाबा कुटी यहाँ के प्रमुख दर्शनीय स्थल हैं। देवरिया का जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश में बत्तीसवां स्थान है और लिंगानुपात के मामले में यह उत्तर प्रदेश में तीसरा स्थान रखता है।